नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदू के एडिटोरियल डिस्कशन में। आज दिनांक 19 जुलाई 2023 है। आज हम तीन टॉपिक डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक हमारा जीएम मस्टर्ड क्रॉप से रिलेटेड है, जो कि जीएस थ्री के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सेकंड टॉपिक हमारा कॉमनवेल्थ गेम्स से रिलेटेड है, जो ऑस्ट्रेलिया होस्ट करने वाला 2026 में। वो अभी उनके अथॉरिटीज उसको डिनाई कर रही हैं due to some funding issue. Third topic हमारा ईडी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट से रिलेटेड और पीएमएलए के भी प्रोविजन डिस्कस किए हैं। तो ये तीनों टॉपिक हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक हमारा जीएम क्रॉप्स से रिलेटेड है। पहले जीएम क्रॉप्स के बेसिक की बात करते हैं कि जीएम क्रॉप्स होती क्या है। जीएम क्रॉप्स जेनेटिकली मॉडिफिकेशन और जेनेटिक मॉडिफिकेशन वाली क्रॉप्स होती हैं। इसमें जीन्स को अल्टर किया जाता है, चाहे वो प्लांट का हो, एनिमल का हो या माइक्रो ऑर्गेनिज्म का हो। ये ऐसे होता है कि जो डीएनए होता है एग्जिस्टिंग है, उसको अल्टर किया जाता है और एक नया डीएनए वहाँ पे इंसर्ट किया जाता है। और उसके मल्टीपल फ़ायदे होते हैं कि कोई फॉर एग्जांपल किसी क्रॉप को के जीन को मॉडिफाई किया गया तो वो पेस्टिसाइड के विद स्टैंड होगी, मतलब पेस्टिसाइड को टॉलरेंट कर लेगी, क्लाइमेट चेंज के प्रति काफ़ी रिजिलेंट होती है, उसकी ग्रोथ काफ़ी फास्टर होती है। अब इंडिया में इसका इतिहास देखें तो इंडिया में सिर्फ बीटी कॉटन को ही अप्रूवल दिया था, और अप्रूवल कौन देता है? Genetic engineering approval committee, G E C बोलते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंडर में आती हैं। तो इस आर्टिकल को पहले हम क्वेश्चन आंसर में डिस्कस करते हैं। आपके डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि क्या एडवांटेज है जीएम क्रॉप्स के और क्या क्या उसमें चैलेंजेज हैं। तो फर्स्ट एडवांटेज देखें तो ये रेजिस्टेंस टू डिजीज़ है कि जो भी डिजीज़ आती हैं प्लांट में, जैसे पिंक वोम है, ब्लू वोम है, इस टाइप की डिजीज़ आती रहती हैं, तो रेजिस्टेंस के प्रति काफ़ी डिजीज़ अच्छा माना जाता है जीएम क्रॉप्स। सेकंड, जो इंसेक्ट होते हैं, पेस्टिसाइड होते हैं, हर्बिसाइड होते हैं, उनके प्रति हाईली टॉलरेंट और क्लाइमेट रिजिलेंट है। आप देख रहे हो कि कितना ज़्यादा क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जिसमें ड्रोट्स आ रहे हैं, हीट और हीट बढ़ती जा रही है, फ्लड्स आ रहे हैं, तो उसमें उसके प्रति टॉलरेंट है। सेकंड, ये फूड सिक्योरिटी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इंडिया में आप देखो कि वर्ल्ड हैंगर रिपोर्ट में इंडिया की पोजीशन 102 रैंक है, तो फूड सिक्योरिटी क्योंकि पॉपुलेशन भी हमारी राइज होती जा रही है। थर्ड देखा जाए तो इनकम अपॉर्चुनिटी, क्योंकि जैसे ही जीएम क्रॉप्स उगाई जाएंगे तो फार्मर्स की इनकम बढ़ेगी और डबलिंग द फार्मर इनकम वाला टारगेट हम पूरा कर सकते हैं। फोर्थ, यूएन की एक रिपोर्ट है जो food and agriculture organisation F A O, UN की स्पेशलाइज एजेंसी, उसके हिसाब से है कि जब भी जीएम क्रॉप्स के को इंट्रोड्यूस किया जाता है तो न्यूट्रिशन कंटेंट उसके बढ़ जाते हैं। उन्होंने एग्जांपल भी दिया कि विटामिन ए बढ़ाया गया राइस में, और जिसके कारण जो विटामिन डेफिशिएंसी है वो लोगों में कम हो गई। बट इसके चैलेंजेस भी काफ़ी हैं। चैलेंजेस डिस्कस करें, सबसे पहले देखें कि चैलेंजेस जैसे जीएम मस्टर्ड के ऊपर काफ़ी डिबेट, आज के टॉपिक में जीएम मस्टर्ड के ऊपर बात करेंगे, तो उसका पॉपुलेशन पे, एनवायरनमेंट पे, फॉर एग्जांपल सोइल पे तो काफ़ी बुरा इम्पैक्ट पड़ सकता है क्योंकि पूरी तरह रिसर्च नहीं हुआ फूड चेन पे। फूड चेन में क्या होता है, कोई भी ऑर्गेनिज्म अगर फूड चेन में एंटर करता है तो अल्टीमेटली वो ह्यूमन बीइंग और बाकी एनिमल्स को इम्पैक्ट पड़ता है ग्राउंड वाटर पे, क्योंकि अगर पूरी रिसर्च नहीं होगी तो ग्राउंड वाटर वैसे ही इंडिया में four percent of the ground water है जो कि फ्रेश वाटर है, तो इतनी वाटर गजलिंग क्रॉप्स हैं उसके साथ अगर जीएम क्रॉप्स को प्रमोट करेंगे तो ये वाली दिक्कतें आएंगी। दूसरा क्या चैलेंज है कि इसके जो अनइंटेंडेड इफेक्ट है, मतलब जिनको अभी पूरी तरह रिसर्च नहीं किया गया, फॉर एग्जांपल टॉक्सिसिटी हो सकती है जेनेटिक लेवल में, एक बार अगर वो एंटर कर गई तो उसको इरिवर्सिबल है क्योंकि वापस उसको लाना मुश्किल है, फिर कोई नया जीन मॉडिफाई करना पड़ेगा तभी हो सकती है। थर्ड होगा कि अगर प्लांट्स में वीड्स होते वीड्स होते हैं इस टाइप के अनवांटेड जो भी घास या बाकी चीज़ होती है, अगर वो उगने लग गई तो वो न्यूट्रिएंट्स को सबको ले लेगी और वो अपने आप को और इंटॉलरेंट बना देगी, जिससे फसल को नुकसान ज़्यादा होगा। कुछ एलर्जी से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड कंसर्न है कि जो जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं उनसे एलर्जी हो सकती है, और जिसके कारण यही है कि उस एलर्जिक रिएक्शन के कारण फिर ये फूड चेन में आएगी और ह्यूमन्स को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ती है और अल्टीमेटली हमारे ह्यूमन्स को, फिर पोल्ट्री को और बाकी एनिमल्स को भी बहुत ज़्यादा बुरा असर पड़ सकता है। एक चैलेंज है बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड कि जो हमारी बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी उसको कंप्रोमाइज़, क्योंकि जीएम क्रॉप क्या कर रही है, ये एक टाइप में एक पार्टिकुलर क्रॉप को ही प्रमोट करेंगी, तो हम मल्टीपल क्रॉप्स को ध्यान नहीं देंगे। फाइनेंशियल बर्डन का एग्जांपल ले सकते हैं, क्योंकि हमारे फार्मर्स देखो तो 85% के आसपास स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर जिनकी कैपेसिटी नहीं है कि इतने महंगे सीड्स को वो ख़रीदें। तो ये वाले कुछ हमने चैलेंजेस और कंसर्न डिस्कस किए जीएम क्रॉप्स में। अब इस आर्टिकल में बात करते हैं, और इसके अलावा कुछ एथिकल कंसर्न भी हैं कि जो नॉर्मल कन्वेंशनल क्रॉप्स हैं उनको अगर पूरी तरह चेंज करेंगे तो एथिकल इशूज़ भी आते हैं। इस आर्टिकल में यही डिस्कस किया है कि एनवायरमेंटलिस्ट के बीच में और गवर्नमेंट के बीच में एक डिबेट चल रही है सुप्रीम कोर्ट में regarding genetic modified herbicide tolerant mustard की क्रॉप्स में, क्योंकि इससे पहले सिर्फ हमने बीटी कॉटन को तो अप्रूवल दिया है जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी ने, बट इसको अभी तक पूरा अप्रूवल नहीं दिया है। तो इसमें राइटर वही डिस्कस करना चाह रहा है कि जो फार्मर्स हैं, कंज्यूमर हैं, इनके कंसर्न्स को भी एड्रेस किया जाए, क्योंकि जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप्स काफ़ी डिफरेंट हैं जो कन्वेंशनल क्रॉप्स हैं और हाइब्रिड क्रॉप्स हैं। ये हमारे फार्मर्स के द्वारा उगाई जाती है, एग्रीकल्चर रिसर्च जो इंस्टीट्यूट हमारा उसके द्वारा, कंपनीज मतलब सबके स्टेक होल्डर के आपस में कुछ ना कुछ कंसर्न है। और इसमें बायोटेक्नोलॉजिस्ट जो क्या करते हैं, नए टाइप का डीएनए इंसर्ट करते हैं, चाहे प्लांट में एनिमल में, जो हमने बेसिक में डिस्कस किया। और जीएम मस्टर्ड के बारे में क्लेम किया जाता है कि ये broad spectrum of the plant killer, जो हर्बिसाइड ग्लूफोसिनेट एक टाइप का एक हर्बिसाइड है, ये नॉर्मली क्या होता है जब इसको अप्लाई किया जाता है तो ये फसल को नुकसान करता था, बट जीएम मस्टर्ड अपने आप को क्लेम कर रहा है कि ये प्लांट को नुकसान नहीं करेगा, ये सिर्फ जो भी वहाँ पे ये जम्स हैं और बाकी उनको किल करेगा, न कि मस्टर्ड को कोई नुकसान नहीं करेगा। जितनी वीड्स हैं बाकी चीज़ों को ये नष्ट करेगा और मस्टर्ड हमारी इंटैक्ट रहेगी। और इंडिया में जीएम क्रॉप्स के ऊपर डेकेड नई नहीं है, मतलब डिस्कस नया नहीं है, ये दो मतलब बीस साल से लगातार चल रहा है, जिसमें एनवायरमेंटलिस्ट हो गए, साइंटिस्ट हो गए, पॉलिटिशियन, जो भी स्टेक होल्डर्स हैं वो सारे इन्वॉल्व हैं और अभी तक उसके ऊपर पूरी तरह से स्टडी नहीं हुई है। और काफ़ी लोगों ने इसके ऊपर कंसर्न जाहिर किए थे, इवन बीटी कॉटन पे भी, जो कि सबसे पहले ही इंडिया में अप्रूव की गई थी। इसमें राइटर तो इसके अगेंस्ट में ही बोलता है, वो कहना चाह रहे हैं कि बीटी कॉटन ने फार्मर्स को सिर्फ थोड़ा बहुत फ़ायदा दिया है, जो ज़्यादा फ़ायदा हुआ है वो किसको हुआ है, जो सीड कंपनीज है, क्योंकि सीड कंपनीज क्या करती है, डिमांड ज़्यादा लोगों में जनरेट करती हैं और फार्मर्स को भी लेना पड़ता है, तो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाते हैं लोग, तो सीड कंपनीज को ज़्यादा फ़ायदा हुआ। इसी डिबेट में नॉट ओनली फार्मर्स और कंपनी, बट ये देखा जाए तो एक पार्लियामेंट ने एक स्टैंडिंग कमेटी थी जो इसको पूरी तरह से इवेलुएट करेगी, और सुप्रीम कोर्ट ने भी एक टेक्निकल एक्सपर्ट कमेटी जो इसके ऊपर पूरी तरह रिसर्च करेगी और पूरी तरह समझेगी कि जीएम क्रॉप्स के क्या-क्या फ़ायदे नुकसान है। एक जो कमेटी की थी 2012 में during the honourable prime minister then Manmohan Singh, और दूसरी 2017 में जो करंट प्राइम मिनिस्टर है, दोनों के अंडर में एक, एक स्टैंडिंग कमेटी फॉर्म की थी ताकि इसको पूरी तरह से समझे, और दोनों मेंबर्स अपोजिशन पार्टी के थे, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज़ को इन्वॉल्व करना ज़रूरी है ताकि उनके कंसर्न्स भी जाहिर किए जाएं। और इन दोनों कमेटीज़ ने यूनिनिमसली मतलब पूरी तरह से हाईलाइट किया था कि जो रेगुलेटरी सिस्टम है अपने जीएम क्रॉप्स को वेरीफाई करने के लिए, सर्टिफाई करने के लिए, उसमें काफ़ी गैप्स हैं और हमें बहुत ज़्यादा केयरफुल रहने की ज़रूरत है जीएम क्रॉप्स को फूड में जब इंट्रोड्यूस करने के लिए, क्योंकि जीएम मस्टर्ड अल्टीमेटली ये फूड को भी इम्पैक्ट करेगा। और दूसरी कमेटी जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे थी, एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट ने, उन्होंने भी स्पेसिफिकली रेफरेंस दिया था जीएम मस्टर्ड पे कि गवर्नमेंट को एक इंडिपेंडेंट और ट्रांसपेरेंट असेसमेंट करने की ज़रूरत है, क्योंकि लॉन्ग टर्म जो बायोसेफ्टी के एनवायरनमेंट के रिस्क हैं, सोशियो इकोनॉमिक इम्पैक्ट पड़ सकते हैं, जो हमने चैलेंज डिस्कस किए वही वाले। और जिसमें से जैसे जो सुप्रीम कोर्ट ने एक टेक्निकल एक्सपर्ट कमेटी थी, उन्होंने भी छः में से पाँच मेंबर ने यही कंसर्न्स है कि जो सेफ्टी असेसमेंट है जीएम क्रॉप्स में उसमें काफ़ी कमियां हैं और उसको और डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत है। तो इसके कारण वही हो रहा है कि जो आपस में कन्वर्जेंस नहीं हो रहा है, दोनों के डिसीजन में काफ़ी डाइवर्जेंस आ रहा है कि साइंटिस्ट में, गवर्नमेंट में, एनवायरमेंटलिस्ट में। तो इन कमेटीज़ के कंसर्न को पूरी तरह से देखना ज़रूरी है। और अभी भी जो रिपोर्ट जानी थी कि जीएम मस्टर्ड को अगर अप्रूवल दें, उसका जो बायोसेफ्टी के डोजियर हैं उनको पूरी तरह से पब्लिक में नहीं डाला गया। और even right to information act, उसमें अधिकार है लोगों को जानने का, फार्मर्स को अधिकार है, उसमें भी इसके पूरे प्रोविज़न को नहीं दिखाया गया। और जो भी क्रिटिसिज्म आ रहे हैं एग्रीकल्चर साइंटिस्ट की तरफ से, एनवायरमेंटलिस्ट की तरफ से या पॉलिटिकल पार्टीज़ की, उसको पूरी तरह से माना नहीं गया। और सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने यही बताया था कि ये जो अभी जीएम मस्टर्ड की बात कर रहे हैं, ये हर्बिसाइड टॉलरेंट है, मान लो इसको, बट फिर भी इसको पूरी तरह से असेसमेंट नहीं करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि जो बायोटेक्नोलॉजी की साइंस है ओबियसली इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं जो हमने डिस्कस किए कि इससे न्यूट्रिएंट्स बढ़ेंगे, उसके कारण फिर फार्मर्स की इनकम अच्छी होगी और हर्बिसाइड टॉलरेंट होगी, क्लाइमेट फ्रेंडली होगी। बट जो कंसर्न्स हमने डिस्कस किए उनको भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है। यही ये डिस्कस करना चाह रहा है कि इसको अप्रूवल देने से पहले जो सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट्री की कमेटी है उनको भी जो जो उन्होंने कंसर्न जाहिर किए उनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ क्या होगा कि अगर गवर्नमेंट इसको बाई फोर्स रिलीज़ कर दी जीएम मस्टर्ड को, तो वो दिन दूर नहीं है जहाँ पे हम राइस मेज और बाकी क्रॉप्स में भी इसको इंट्रोड्यूस करेंगे। तो ये हमारा जीएम क्रॉप्स के ऊपर हमने पूरा डिस्कस किया। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल जो कि हम बता रहे थे कि कॉमनवेल्थ गेम से रिलेटेड है। अभी तीन साल बचे हैं, 2026 में ऑस्ट्रेलिया में होने थे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने बताया कि इसको अभी होस्ट नहीं कर सकते। उन्होंने दो तीन वजह दी है कि इनिशियल में जो कॉस्ट थी 2.6 बिलियन डॉलर थी, पर उन्होंने अभी और इसको गहरे से देखा तो 6 बिलियन डॉलर के आसपास उनकी कॉस्ट आ रही है। और ये कह रहे हैं कि इतने बड़े इवेंट को होस्ट करेंगे तो उसमें दिक्कतें आएंगी, मतलब आज के दिन वो थोड़े फाइनेंशियल क्राइसिस फेस कर रहे हैं। और कुछ रीज़न और भी दिए हैं कि वो 2032 में ओलंपिक होस्ट करने वाले हैं, फिर वीमेंस का फुटबॉल मैच वहाँ पे होस्ट होगा। और वो कह रहे हैं कि ये हम अपने हॉस्पिटल्स और स्कूल इनको सेक्रीफाइस नहीं कर सकते, जो पैसा हमें यहाँ खर्च करना चाहिए वो हम कॉमनवेल्थ गेम पे करने की कैपेसिटी भी नहीं है। अभी क्वेश्चन ये आता है क्या इससे पहले भी कभी ऐसा हुआ कि किसी कंट्री ने, होस्ट कंट्री ने दूसरी कंट्री को दिया हो या फिर उसने एन मौके मना किया हो? इससे पहले डरबन में होने वाले थे 2022 के एडिशन, वो बिर्मिंगम बिर्मिंघम यूके ने उसको होस्ट किया था। तो ये सेकंड टाइम हो रहा है और ये 2026 में होने हैं। बट यहाँ पे कंसर्न ये है कि जो कमेटी है यहाँ पे कॉमनवेल्थ गेम्स फेडरेशन है, उसने कंसर्न जाहिर किया है कि ऑस्ट्रेलिया इतना जल्दी, इतने मतलब <clears throat> तीन साल पहले ही बता रहा है कि आप गेम को होस्ट नहीं कर पाएंगे, तो ये थोड़ा इनके लिए फिर मैनेज करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। अब इंडिया के लिए क्या कंसर्न है, आप बताओ कि कॉमनवेल्थ गेम्स जो होते हैं उसमें क्या फ़ायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं। सबसे पहले तो ये होता है कि जो स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं उनको बहुत ज़्यादा इससे बढ़ावा मिलता है। सेकंड, कंट्री की इकोनॉमी, कंट्री की प्रेस्टीज को बहुत फ़ायदा होता है। साथ में जो पैरेलल इकोनॉमी होती है वो रन करती है और एक अलग ही बूस्ट मिलता है। इतने कंट्री आते हैं वहाँ पे, डेलीगेट्स रुकते हैं, तो कंट्री की छवि और इंटरनेशनल फोरम पे एक अलग इमेज बनती है। बट कंसर्न्स क्या है? कंसर्न्स यही है कि अगर कंट्री कैपेसिटी नहीं हो, जैसे कतर ने अभी फीफा होस्ट किया था तो काफ़ी कंट्रीज़ ने उसके ऊपर कंसर्न उठाए थे कि कतर को बाकी चीज़ों में फोकस करना चाहिए। ऑल्दो कतर इतना गरीब नहीं है बट फिर भी यही कंसर्न थे कि कतर को स्कोप है अपने लोगों की वेलबींग और लिवलीहुड को इम्प्रूव करने के लिए। सेम जब इंडिया ने होस्ट किया था 2010 में हमने होस्ट किया था कॉमनवेल्थ गेम्स को, तब भी यही था। तो इसके फ़ायदे नुकसान दोनों हैं, बाकी आप कमेंट सेक्शन में बताना है क्या फ़ायदे हैं। अब यहाँ पे कॉमनवेल्थ था तो हम इसके थोड़े बेसिक डिस्कस करते हैं। कॉमनवेल्थ ऑफ द नेशन है क्या? ये छप्पन कंट्रीज़ का ग्रुप है और ये मेनली ब्रिटिश की कॉलोनीज रहे हैं ड्यूरिंग दैट कॉलोनियल टाइम, और इसको इस्टेब्लिश किया गया था लंदन डिक्लेरेशन उन्नीस सौ उनचास में। जो मेंबर्स हैं वो अफ्रीका से, अमेरिका, एशिया और पैसिफिक इन कंट्रीज़ हैं, बट कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ भी हैं जैसे साइप्रस है, माल्टा है, यूके है, और डेवलप्ड नेशन जैसे ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, कनाडा, ये भी Commonwealth of the nation group के पार्ट हैं। अब कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करते हैं कि 1930 में स्टार्ट हुए थे और हर चार साल में होते हैं, जैसे 2022 में हुए, अब 2026 में ऑस्ट्रेलिया में होने हैं। तो इसमें क्या था कि इनिशियल में तो सिर्फ 11 कंट्रीज़ में थे, लेकिन आज के दिन 32 कंट्रीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं। और करवाता कौन है? कॉमनवेल्थ गेम्स फेडरेशन, जो ऑर्गेनाइजेशन है रिस्पॉन्सिबल है कि कॉमनवेल्थ गेम्स को पूरा होस्ट करना। अभी विक्टोरिया में होने वाले थे। तो ये आर्टिकल हमने पूरा बेसिक और डिटेल के साथ डिस्कस किया। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के ऊपर है, ईडी के ऊपर बेसिक हमने करंट अफेयर में डिस्कस किया था। अब इस टॉपिक पे आते हैं। इसमें क्या है कि जो एक prevention of the money laundering act है 2002 में, पहले मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में जानते हैं। मनी लॉन्ड्रिंग क्या है? मनी लॉन्ड्रिंग एक उस टाइप का पैसा है कि वो कमाया तो इलीगल मीन्स से है, बट उसको इस तरह से पोर्ट्रे किया जाता है कि वो लीगल लगता है। इसमें तीन चीज़ होती हैं। पहली होती है placement, placement, layering, integration. For example किसी इंसान ने कोई पैसा कमाया और वो इलीगल मीन्स से था, उसको पहले प्लेसमेंट इस तरह से कर दिया कि वो पता ही नहीं चले कि पैसा कहाँ गया। सेकंड लेयरिंग, इतने मल्टीपल अकाउंट्स में ट्रांजैक्शन कर दिए कि उसको ट्रैक करना इन्फोर्समेंट एजेंसीज और जो भी पुलिस फोर्सेज हैं या बैंक की अथॉरिटी, उनके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाए। इंटीग्रेशन, उसको फिर लास्ट में जो नॉर्मल वाइट मनी है उसके अंदर इंटीग्रेट कर दिया, तो एक इस टाइप की चेन बनती है जिससे कि ब्लैक मनी है वाइट मनी में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में हमने बेसिक डिस्कस किया। जो पीएमएल एक्ट है 2002 में, उसको मेनली लाया इसलिए गया था कि मनी लॉन्ड्रिंग को प्रिवेंट करे, और इसी के अंडर पावर है कि जो डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट है उसको पावर दी गई कि मनी लॉन्ड्रिंग को प्रिवेंट करे, जो भी उससे रिलेटेड क्राइम उनकी प्रोसीड्स करे, इन्वेस्टिगेशन करे, और जो एसेट्स हैं उससे रिलेटेड उनको कन्फिस्केट मतलब जब्त करे। लेकिन पिछले कुछ सालों से ऑब्जर्व किया गया है कि जो ईडी है, डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट ने, उसने पुलिस की एजेंसी मतलब पुलिस के बराबर जो पावर है और उससे भी ज़्यादा पावर उसने खुद ने हथिया ली है। और इसमें काफ़ी एलिगेशन ये लगते हैं कि पॉलिटिकल अपोनेंट्स के खिलाफ में इसको यूज़ किया जा रहा है, और उसी से रिलेटेड काफ़ी कंसर्न है। एग्जाम्पल भी दिया जाता है कि रिसेंट जो ईडी के डायरेक्टर उनका टेनोर भी बढ़ा दिया, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको स्टेक डाउन किया था।
क्योंकि उनको रिटायरमेंट नवंबर में होना था, बट सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि वो जुलाई में रिटायर होंगे। अब पीएमएलए जो था, पीएमएलए में ये साफ साफ लिखा है कि इसका काम है मनी लॉन्ड्रिंग को हैंडल करना, स्पेशली वाइट कॉलर क्राइम, मतलब जो इकोनॉमिक क्राइम है उनको हैंडल करना। और इसका सेक्शन थ्री ये इसके बारे में बात भी करता है कि जो भी प्रोसीड्स ऑफ द क्राइम है उनको ठीक से समझा जाएगा और प्रॉपर्टी को सीज किया जाएगा। और इसके अंदर जो ऑफेंसेज हैं, number of the offences under the PMLA, उसके कुछ प्रोविज़न इंडियन पेनल कोड में भी दिए गए हैं और स्पेसिफिकली रोल बताया कि कौन सी एजेंसी का क्या रोल है। और इसमें एक वर्ड है कि प्रीडिकेट ऑफेंस। प्रीडिकेट ऑफेंस क्या होता है कि इस एक्ट में साफ साफ ये है कि सबसे पहले तो फॉर एग्जांपल किसी ने मनी लॉन्ड्रिंग किया तो ये प्रूव करना पड़ेगा कि फलाने आदमी ने पहले करप्शन किया है, और करप्शन के चार्जेस प्रूव होने के बाद में फिर किया जाता है कि करप्शन हुआ ये मनी लॉन्ड्रिंग की तरह हुआ। तो लेकिन ये प्रीडिकेट ऑफेंस अगर प्रूव नहीं होता तो नेक्स्ट कार्रवाई नहीं होती। बट ईडी में क्या हो रहा है कि ईडी नेक्स्ट स्टेप भी ले लेती है रेदर देन प्रीडिकेट ऑफेंस को पूरा कंप्लीट होने से पहले। और ईडी का रोल क्या था कि जो भी आदमी मनी लॉन्ड्रिंग में जिनके ऊपर शक है या जिनके ऊपर इनको सस्पिशन है उनको सम्मन करना, मतलब अपने पास बुलाना, फिर पूछताछ करना, इंक्वायरी करना, फिर इन्वेस्टिगेशन करना। और इनिशियल में यही था कि जो पीएमएलए का सेक्शन 50 था कि उसमें नॉर्मली उनकी इंक्वायरी करना ताकि नेक्स्ट कार्रवाई पुलिस कर सके, और इन्वेस्टिगेशन को ज़्यादा स्ट्रिक्ट सेंस में नहीं करना। लेकिन ईडी की अथॉरिटी ने क्या किया, उसको बहुत ही स्ट्रिक्ट किया कि लोगों को बुलाया जाता है जिनके ऊपर एलिगेशन है, काफ़ी देर तक बैठाया जाता है, मतलब हैरेसमेंट हो जाता है। तो यहाँ पे ईडी और पुलिस के ऊपर थोड़ा सा जो डिफरेंस है उसको हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि ईडी, पहली बात तो ईडी एक पुलिस नहीं है। जब पुलिस कोई भी कोग्निजेबल ऑफेंस, कोग्निजेबल ऑफेंस क्या होते हैं जिसमें तीन या तीन साल से ज़्यादा सज़ा होती है और उसमें पुलिस को अरेस्ट वारंट, मजिस्ट्रेट के वारंट की ज़रूरत नहीं होती, वो डायरेक्ट अरेस्ट कर सकते हैं। तो पुलिस हमेशा एफआईआर लॉन्च करती है उसमें, लेकिन ईडी उनको अरेस्ट करने से पहले एफआईआर लॉन्च नहीं करती। दूसरा क्या होता है कि जो पुलिस है एक प्रोसीजर फॉलो करती है कि इन्वेस्टिगेशन उसको स्टार्ट करनी है ताकि क्राइम को वो ठीक से इन्वेस्टिगेशन करके उसको पूरी तरह से जांच कर सके। और जो एफआईआर की कॉपी होती है पुलिस प्रोवाइड करती है इंडिविजुअल को, जो कंप्लेंट करता है, जो एक्यूज होता है उसको एफआईआर की कॉपी दी जाती है। लेकिन ईडी के पास इतनी पावर है कि जो इनकी एक enforcement case information report ECIR है वो भी नहीं दी जाती इंडिविजुअल को। तो यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है दोनों में। इवन राज्यसभा में जब डिस्कस हो रहा था जिस टाइम ये बिल पे, तब ये कहा था कि जो ईडी है उसको एक पुलिस की पावर नहीं दी जाती, बट फिर भी उन चीज़ों को पूरी तरह से इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता। अब ईडी के ऊपर कुछ डाटा डिस्कस किया गया है कि जो ईडी के अंदर में जैसे देखा जाए तो 5906 में से सिर्फ ग्यारह सौ बयालीस केस हैं जिनके ऊपर पूरी तरह से इन्वेस्टिगेशन हुई और कन्विक्शन रेट बहुत कम है। और यहाँ पे अपोजिशन पार्टी ने यही एलिगेशन लगाया कि 85 परसेंट केसेज तो पॉलिटिकल अपोनेंट है, जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी उनके खिलाफ हैं। तो राइटर यही कहना चाह रहा है कि ईडी को ये चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। और पहले क्या था, पहले सीबीआई को भी इसी तरह एक केज पैरेट बोला था सुप्रीम कोर्ट ने कि सीबीआई भी एक मतलब बंधा हुआ तोता है। तो सेम ईडी भी अगर उस तरह से मिसयूज़ होगी और अगर इस तरह से वो करेगी तो ईडी के ऊपर भी लोगों का ट्रस्ट हट जाएगा। तो जो इसका डोमेन है उसको पावर यूज़ करने का, उसके अंदर रह के इसको काम करना चाहिए। तो ये हमारा आर्टिकल था और ये था हमारा आज का discussion. Thank you, thank you for watching.